कोट ने दोसी पाया जैसा कि जो संग्यान में आया जो कोट का फैसला है वो एक तो नबे की जन्मदी थी है और एक तिरानबे की है तो दोनों में नियाले ने दोसी पाया है दोसी पाने पर सज़ा दिया है तो नियाले के फैसले को सभी लोग मानते हैं हम लोग भी मानते हैं जो फैसला आया है अब उस फैसले को सभी लोग उसका स्वागत करेंगे अब जहां तक सवाल आजम जी का है तो आगे अपील करें सुप्रीम कोट जाके अपना अपील करें फरियाद की क्या गलत है क्या सही ह अगर वो इस बात को कह रहे हैं तो हमको अंदाज़ा कि समझवादी पार्टी के जो सरकार थी समझवादी पार्टी के ताना साही रवये गुंडा गर्दी के चलते ये जाती प्रमाण पत्र भी सर्टिपिकेट भी बनवाया गया होगा वो भूल गए अखिलिस यादव जी लोग कहते थे कि सरकार में तूती बाजती थी वो भूल गए तो कहीं ने कहीं गलती है गलती के शिप्ट करना चाहिए स्विकार करना चाहिए और अदालत ने जो फैसला दिया है मानी नरिंद मोधी जी को प्रधान मंतरी बनाना है हम जिसको लड़ावें आप लोग उसको उड़ दीजिए बस वो यही सिखा रहे हैं प्रमाड है कि हम लोग इंडिये में सामिल हो करके सट करके हम लोग सहयोग कर रहे हैं कि 24 में मानी नरिंद मोदी जी प्रधर मंतरी बनेंगे और समाजवादी पाटी यह हट करके मानी अखल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकेन दबा लीजिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मुझे